पानीपत में तेज हुआ डेंगू का आतंक, सत्तर पर पहुंची मरीजों की संख्या, चिंता में स्वास्थ्य विभाग। पानीपत शहर में डेंगू का डंक लगातार तेज होता जा रहा है। हालांकि इसको लेकर स्वास्थ्य विभाग द्वारा व्यापक स्तर पर काम किया जा रहा है, लेकिन इसके बावजूद डेंगू के मरीजों की संख्या 70 पर पहुंच गई है। Deputy CM doctor Sunil Sanduja ने बताया कि बरसात का सीजन शुरू होते ही मच्छर पनपनाने शुरू हो जाते हैं। हालांकि बारिश का सीजन लगभग जा चुका है, लेकिन जहां पानी का भराव है या फिर घर में भी कहीं गमले में या बाल्टियों में पानी जमा है तो उनमें मच्छर पनपनाते हैं, जिसके चलते डेंगू की संभावना अधिक रहती है। उन्होंने बताया कि स्वास्थ्य विभाग की टीम द्वारा लगातार एंटी लार्वा एक्टिविटी चलाई जा रही है।